एमपथी ट्रस्ट द्वारा प्रखर लेखक पदमर्श्री डॉक्टर गुणवन्त शा को विशिष्ट प्रतिभा सम्मान एवोर्ड से नवाजा गया ये एवोर्ड उन्हें पुझे मुरारी बापु के हातों एनायत किया गया कलानगरी वडोदरा हमेशा से ही कलाकारों का सम्मान कर दिया है इस परंपरा को महराजा सयाचिराव का एकवार्ड ने शुरू किया था जो अब कई संस्थाव त्वारा आगे बढ़ाया जा रहा है ऐसी ही संस्था है एमपथी for social ecosystem जो सामाज एक उतरतायत वनिभाने की रूप में स्वस्थ समाज के निर्मान के प्रयासों में चुटी हुई है एमपथी द्वारा विभिनक्षेत्रों के प्रतिभावान लोगों को पुरिस्कृत करने के लिए एमपथी विसिस्थ प्रतिभास सम्मान एवोर्ड की खोशना की गई है पहला एमपथी विसिस्ट प्रतिभास सम्मान एवोर्ड दिया गया प्रखर लेखक और साहित्यकार टॉक्टर गुणमत शाहको हजी सुधी कोई दिवानी जोत अंधाराने कारणे होलवाई होये एवु बन्यू नथी आतो थई गुणमन भाई एक हेली थोडिक वातो आवो गुणमन भाई पोताना विशे तेमज गुणमन भाई विशे अनने विद्वानो साहित्यकारो अने तेमनाच परिजनो शू कहे छे त्या आपणे एक डोक्यूमेंटरी द्वारा जोहिए आपिश बन्यूमेंटरी थे विच्वादरी प्रिजनो शूकर प्रिज़ए Empathy is the ability to understand and share the feelings of another. Empathy has a very positive sense attached with it. It is very important to have empathy as being able to feel someone else's pain and sorrow is always better. And social ecosystem is a set of critical resources such as natural, socio-economic and cultural whose use and flow is regulated by social and ecological environment. Thus, the name Empathy for Social Ecosystem. Empathy Trust का ये पहला कदम संसकारी नगरी वरवड़रा के इतिहास में एक और सुनहरा पन्ना जोडने का प्रयास है. आज Empathy Trust द्वारा परम पुझे संत श्री मुरारी पापो के सानिदे में पदम श्री डौक्टर गुन्वन शा को विशिस्ट पृतिबा सम्मान एवर्ट से सम्मानित किया रहा है. साथ ही एक और बड़ी परसंता की बात है कि अब से MS यूनिवर्सिटी में पदम श्री डौक्टर गुन्वन शा स्वन चंद्रक छातरों को इनायत किया जाएगा. एमपथी फॉर सोसियो एको सिस्टम जो अपने नाम के मताबिक समाज एवर्ण परकृर्टी के पृति समवेदन शील्ड ट्रस्ट है. इस ट्रस्ट का उद्देशे समाज और प्रकृर्टी का संतुलन संजोना, साथ ही एक दूसरे के भावनाओं और समवेदनाओं की घट्टी कडियों का जोड़ना है. समाज में आपसे भावनात्मक सेहोग का वातरों तयार करना, समवाद स्थापित करना, जिससे एक स्वस्थ समाज की निव अधिक सदिक मजबूत हो सके. जन सामने को प्रभावित करते विवित शेत्र जैसे की साहिते, कला, शिक्षन, खेल, गीत संगीत, नुर्ते, अभिने, वानीजे, विज्ञान आदी अनेक शेत्रों में महारत हासिल कर समाज के लिए प्रेणा स्त्रोत बने ऐसे गुणमंद व्यक्तियों को एमपेथी सम्मान से सम्मानिद करना, समाज में रिते विवित भाषा और संस्कृति के लोगों की स्वाद संस्कृति का आदान प्रदान हो, इसलिए फूट फेस्टिवल का आयोजन करना, और समाज के वरतमान विश्यों जल एवं प्राकर्तिक संसाधनों का महतु समझाना, समाज और प्रकर्ति को आपस में एक दूसरे से भावना की डूर से जोड़ने का एमपथी का ये नम्र प्रयास है आशा है कि इसको आपकी सरहाना अवश्य मिलेगी गुणोंद्भाई शाहनु सन्मान थे रहुँछे ए समाचार्थी मने खुब आदन थे गुणोंद्भाई शाहनु सन्मान एटले गुजराती विचार नूँ सन्मान गुणोंद्भाई ए व्यक्ति नती आपणा वड़ोद्रानी शोभा छे औने गुजरातनू आभूशन छे आवा गुणोंद्भाई नू सन्मान पुज्य मुरारी बापुन हाथे थाए एन अथी वधारे रुडुशू होई शके आदर्णिय मुरारी बापु एज खहुँ छे के गुणोंद्भाई एटले गुजरात्मा चाली रहेला विचार यब्दन आचारी मने एक वाद याद आवे छे ज्यारे आपना वड़ाप्रदान मान्य श्री नरंद्भाई मोदी ना पुस्तक साक्षी भावनू विमोचन थवान होतु त्यारे श्रीश्री रविशंकर आवे आता अने श्रीश्री रविशंकर ने मानने नरंद्र भाईये गुणवन भाईये एक वाक्य मा कहेलू क्या ये गुणवन शाह है ये गुजरात की सम्वे दना है मारा पड़ीये लेखक गुणवंदशनु गुणवंदभै एवा लेखक के जेनी आंगली पकड़ी ने अमें मात शिख्या मनखु बानन थे रहोचे के एंपथी त्रस्त दवारा गुणमान शानू सन्मान थे रहोचे मात्र गुणमान शानू सन्मान नथी ए गुणमान ती गुजरात नू सन्मान चे ए गुजराती भाषा साहित्या कटार लेखन काव्यात्मक्तानू अने सम्वेदनशिल जीवन अने बाशानी खलखल वेती नदीनु सन्मान जे एक प्रकार ना मानस ना कॉम्मिनिकेशन नाई आवड़त अने एना पोता ना आंतरिक महेलाना वैभुनु सन्मान जे ए अंदर नी लिलीचम हरियाली अने जाकल बिना पारिजात एनुपन सन्मान जे गुणवन भाई कविता जे उव लखे कविता जे उजीवे और एक आभार मारे एपन मानवानो एक जाहर वक्ता तरीके पब्लिक स्पीकर तरीके गुणवन भाई गुजरात ना घणा बदा आयो जकोंने शिस्त बद्द करिया समय पालन नी टेव पाड़ता करिया पुरुसक चारों की ले लहाती फसल गुजराती भाषा जिसकी रक्त वाहिनियों में रक्त बनकर दोड़ती है और कलम से निकल कर हमारे दिलों तक पहुंचती है कथनी और करनी की जिन्दा मिसाल विश्व समाज चिंतक और विचारक वड़ोत्रा की अमुले धरोहर डॉक्टर गुनमन शाह आँ एमपथी ट्रस्ट छे एने विश्व मने अमना जानकारी मली जहरे त्रनेक मित्रो मने मलवा आवया सन्मान नी वात करी तेर एमने कहुँ का आँ सन्मान तो स्वर्वात छेक पद द वर्षो वर्ष देश्नी नामांकित प्यक्तियों ने बरुडा बोलावी ने संस्का आँ सन्मान थाए तेनी शर्वात अमारी इच्छे वीचे के स्वर्वात गुनमन साथी थाए मने बहु अभिमान थेए को हो आपना लोकोन मा केवद छे गर्णो जोगी जोग्तो तो बरुडा एक केवद खोटी पाडी तो प्रणी पाडी पाडी जे मुटो प्रकल्प लि अब्रप के तो प्रुसकारों सन्मान थे डेर तो परुसकारों सन्मानित, पदमिश्यरी डोक्टरर गुनमन रचा कभी भी पुरुसकारों के पीछे नहीं भागे और नहीं उनकी खलम को इसके कभी जरूरत पड़ी एमपथी ट्रस्ट के सदद से जब इस अजीम शख्स के घर टहू को पहुचे तो कश्वा कश्मे थे कि पदमशिरी खिताब से नावाजे जा चुके डोक्तर गुनवन शा एमपथी विशिस्ट परतिवा सम्मान स्विकार करेंगे या नहीं अब तावनारा वर्षों मां के जे मानस आवे दाखला तरी के मुखे शंबाणी आवे तो त्यनु एकोनोमिक्स में गोल्ड मेडल हुए करके मैं फ्रिटान स्विकार कारी करिफ आवे चुके विशिके में निब नहीं समाध तो परतिव कोरी कारातु है परतानी अमिरी परताना वेकी हो खिलंग्या मार्ग्या शंभा तरथ शितिने कुक्री तो द्रव मार्गाश स्ँष़ाव नहीं पहुझ मोड़ी हाज्रीब आज्राने के राम एक विचार्णू नाम चे है नाम दूंची आजियरा हमें यह खास ळंट जए रिडे वन में। यह भरते छे और एक विजानी उपस्तिती में बनने जरीते खीले छे तैरत में जू हो का मात्रों बाब दिकरी न थी एथी बदा ले छे साचा अर्थमा सखा सखी छे मित्रभाव चे अवे एक मानस आ जातनी पतनी अन्या जातना बाड़को जो मेड़ भी शक्तो हो तो धन्या सेनुजी न मारी रविवार नी सवार मारी अने म्रुगंग नी तौका मा आवी ने थाई छे अक्को अठवाड यू भाग दोड मा को सब्सक्तिक बन्या दिना जातना ज सब्सक्तिक हो हो तो मारी यह दो फ्ल्यात थे मत्र टालाुनी युह मट्र सब्वावन मारी तो नी जुद तो दुर्या प्रेण there यही मारी प्रात्ना चे बगवन ने तौका पर आओं थाली डबा लईने आओ और भरेला डबा लईने जाओं मारी मम्मी पासे थी तो बगवान पासे जो बीजु का यह मांगवान हुए तो यह मांगी इसके हूं जटली बी बर्शो वरस अधी आविरिते आओती रहूं अन्या हीचका पर यह लोको ने बनने उने बैसी ने जुलता जूँं ए मारी बगवान पासे भी जी प्रात्ना चे थेंक यू यह मानतो न थे पर जो होई तो मारो ने हम नो पोनल जम न जो मानथ तरीके ताई अमें मित्र वो यह कि tirar भावना खरी भाइ इटले टौका श्रम ना कूलपीता भाइ इटले हीचका उनिवरसिटी ना कूलपती भाइ इटले है यह एज होठे कतनी एज करणी भाइ इटले शिक्षक से पदमशीरी बने डॉक्टर गुन्वन्ट शा का सफर आज भी जारी है भारत की राजधानी दिल्ली में दाराशुको मार्ग उसका साक्षी है अपुताना सर्जन द्वारा सत्यमने प्रगट करवो शिवमने स्थापन करवो और सुन्दरमनी प्रतिष्ठा करवे गुजराती साहित्य को बढ़ावा देने में पदमशीरी डॉक्टर गुर्मंत शाह का बड़ा योगदान रहा है और इसलिए एंपाथी ट्रस्ट द्वारा उन्हें विशिष्ट प्रतिभास संबान एवोर्ड से नवाजा किया और यह संबान पदमशीरी डॉक्टर गुर्वनत शाह को दिया गया संत पुच्य मोरारी बापु के हाथ हो एमपथी ट्रस्ट द्वारा डॉक्टर गुणवंतर शाह को एक लाख रूपियों का नगत पुरसकार दे कर उनके योगतान की सरहना की गई डॉक्टर गुणवंतर शाह की किताब संभवामी क्षणे क्षणे का विमोचन भी समारों के तौरान किया गया इस किताब का लेखक बंसिधर शर्मा ने हिंडी में अनुवाद किया है टीम एमपथी की और से पंकट जानी मकरन मूसले बालू शुकला भावेश लुढाया अजय कपूर कमल पंडिया मयंक फट जिकनेश जोशी ध्यानेशवर प्रकाशकर नील व्यास सचिन खंडेवाल और वीमल पटेल की इस समारो को सफल बनाने में एहम भूमी का रही संत पुचि मुरादी बापु ने इस विशेश कारेक्रम में शिर्कत कर अपने आशिरवचन भी थिये बडोद्रा को संसकारी नगरी कहते हुए उन्होंने बडोद्रा की संस्कूरूती को सराहा इस समारो में श्री मुरादी बापु के आशिरवचन और एवोर्ड पाकर क्या कहा पत्मश्री डॉक्टर गुर्वंत शाहर ने देखिए 20 मई 2018 रवीवार को विएनेम यूज में